हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल STAND BPSC में। दोस्तों, हम लोग जैसे कि बात कर रहे थे क्या 69th BPSC को टारगेट में रखकर हम लोग समान्य अध्ययन का क्वेश्चन कर रहे हैं। और पता है आप लोग को 69th BPSC, आपने 68 BPSC देखा दिया होगा तो उसमें डी ऑप्शन भी अब ला दिया है अलग से, तो उन सबको देखकर तैयारी कीजिए। और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछ रहा है, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो फैक्ट ऑटोमेटिक आपका क्लियर हो जाएगा। दोस्तों, हम वन लीनियर क्वेश्चन लेकर आए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है और हम करवा रहे हैं रोज़। आप लोग को उम्मीद करते हैं पसंद आ रहा होगा। चलिए हम लोग आज का सेशन शुरू करते हैं। देखिए, एनसीईआरटी पर आधारित है। हैदराबाद नगर की स्थापना किसने की थी? तो ये मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने की। हैदराबाद नगर की स्थापना मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने की। हेमू और अकबर के बीच पानीपत की दूसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी? तो ये 1556 ईस्वी में। हेमू और अकबर के बीच पानीपत की दूसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी? 1556 ईस्वी में। हुमायूं द्वारा लड़े गए चार युद्धों का क्रम क्या है? हुमायूं द्वारा लड़े गए चार युद्धों का क्रम क्या है? देवरा का युद्ध 1531 में, चौसा का युद्ध 1539 में, बिलग्राम का युद्ध 1540 में और सरहिंद का युद्ध 1555 में। याद हुआ? हुमायूं द्वारा चार युद्ध लड़े गए थे। देवरा का युद्ध 1531 में हुआ था, चौसा का युद्ध 1539 में हुआ था, बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध बोल सकते हैं 1540 ईस्वी में हुआ था, उसके बाद सरहिंद का युद्ध 1555 में हुआ था। क्लियर हुआ? आगे देखिए, आगे है हीरा उत्पादन करने में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो ये प्रथम स्थान है। हीरा उत्पादन करने में मध्य प्रदेश प्रथम, प्रथम स्थान पर है। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? तो ये 1927 में हुई थी। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1927 में हुई थी। हिंदुस्तान शिपयार्ड कहाँ है? तो ये विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में पड़ता है। हिंदुस्तान शिपयार्ड आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में। हल्दी घाटी की लड़ाई किनके बीच लड़ी गई थी? तो अकबर और राणा प्रताप सिंह के बीच लड़ा गया था। हल्दी घाटी की लड़ाई अकबर और राणा प्रताप के राणा प्रताप सिंह के बीच लड़ा गया था। हर्षवर्धन के समय नालंदा विश्वविद्यालय का कुलपति कौन था? तो ये शीलभद्र था। हर्षवर्धन के समय नालंदा विश्वविद्यालय का कुलपति शीलभद्र था। हरिसेन किसका राजदरबारी कवि था? तो ये समुद्रगुप्त का था। हरिसेन किसका राजदरबारी कवि था? तो ये समुद्रगुप्त का था। क्लियर हुआ? आगे का प्रश्न देखिए, हरित क्रांति कब हुआ? तो ये 1967 से 1968 के बीच हुआ था। हरित क्रांति कब हुई? तो 1967 से 1968 के बीच हुआ था। हम न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था रखते हैं किसके बीच? यानी भारत और यूएसए दोनों के बीच। ठीक है, हम न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था रखते हैं भारत और यूएसए दोनों के बीच। उसके बाद हड़प्पा कालीन की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किसका प्रयोग किया गया था? तो ये टेराकोटा में।
हड़प्पाकालीन हड़प्पा काल की मुद्राओं का निर्माण मुख्य रूप से टेराकोटा के प्रयोग में लाया गया था। आगे प्रश्न है, हड़प्पाकालीन सभ्यता के सर्वाधिक घनी आबादी वाले दो नगर निगम में कौन से थे? तो ये मोहनजोदड़ो और हड़प्पा। हड़प्पाकालीन मुहरें अधिकांशतः किस पदार्थ से निर्मित थी? तो ये सेलखरी। किसकी? सेलखरी की निर्मित थी। उसके बाद हड़प्पा सभ्यता के देवी देवताओं में किसे परवर्ती हिंदू धर्म में अंगीकृत नहीं किया गया? तो ये एक श्रृंगी जीव। हड़प्पा सभ्यता के देवी देवताओं में किसे परवर्ती हिंदू धर्म में अंगीकृत नहीं किया गया? तो एक श्रृंगी जीव। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो ये कांस्य युगीन थी। हड़प्पा सभ्यता कांस्य युगीन थी। हड़प्पा संस्कृति के निम्नलिखित स्थलों में से कौन कच्छ प्रदेश में स्थित है? तो ये रंगपुर और रोजदी में। हड़प्पा संस्कृति के जो रंगपुर और रोजदी है वो कच्छ प्रदेश में स्थित है। हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति किस प्रकार की थी? तो ये उचित समतावादी। कैसे थी? उचित समतावादी सामाजिक पद्धति थी। आगे प्रश्न देखिए, आगे है दोस्तों, हड़प्पाकालीन लोगों द्वारा स्वच्छता संबंधी कौन सा उपाय नहीं किया गया था? तो ये सार्वजनिक शौचालय का उपाय नहीं किया गया था। किसका? सार्वजनिक शौचालय का। स्वर्ण मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ये गुरु अर्जुन देव ने किया था। स्वर्ण मंदिर का निर्माण गुरु अर्जुन देव ने किया था। स्वतंत्र स्वतंत्रता से पूर्व भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज किस प्रांत में हुई सबसे ज़्यादा? तो ये गुजरात में हुआ था। स्वतंत्र मतलब आज़ादी से पहले भारत में सबसे अधिक संख्या हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज जो हुई थी कहाँ हुई थी? गुजरात में हुई थी। अगला प्रश्न देखिए, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान साबरमती आश्रम किस शहर के निकट था? तो ये अहमदाबाद में निकट था। स्वतंत्रता, स्वतंत्र मतलब आज़ादी के दौरान, ठीक है, उस समय की बात कर रहा है तो अहमदाबाद, ठीक है। उसके बाद है स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो सी राजगोपालाचारी। स्वतंत्र भारत के पूछ रहा है और भारतीय पूछ रहा है, इसलिए सी राजगोपालाचारी। उसके बाद है स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? सेमी क्वेश्चन है तो सी राजगोपालाचारी। अगला प्रश्न देखिए, उसके बाद है स्टेट ऑफ फॉरेस्ट, वनों की दशा 2014 के अनुसार किस राज्य में वनों का प्रतिशत सबसे अधिक है? तो मिजोरम में। किसमें अधिक है? मिजोरम में। क्लियर हुआ कहाँ है? मिजोरम में। आगे है सांची स्तूप का निर्माण किस शासक ने कराया था? तो ये अशोक ने कराया था। सांची स्तूप का निर्माण अशोक ने कराया था। सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मुहरों पर किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्णन हुआ है? तो ये बैल का हुआ है। सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मुहरों पर किस पशु का सर्वाधिक उत्खनन हुआ है? तो बैल का। सेन वंश के अंतिम शासक का क्या नाम था? तो ये लक्ष्मण सेन था। सेन वंश के अंतिम शासक का क्या नाम था? तो ये लक्ष्मण सेन था दोस्तों। क्या था? लक्ष्मण सेन।
उसके बाद है सूर साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो ये शेरशाह सूरी था। कौन था? शेरशाह सूरी। क्लियर हुआ? कौन था? शेरशाह सूरी। उसके बाद है, उसके बाद है दोस्तों सूत्र काल में ब्राह्मणों को निम्नांकित में से विवाह करने की अनुमति थी, तो ये ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र कन्याओं से। उसके बाद है सूरापेय का संबंध निम्नलिखित में से किस वैदिक यज्ञ से था? तो ये राजसु। सूरापेय का संबंध वैदिक यज्ञ से था, तो ये राजसु था। सुदर्शन झील का निर्माण किसके शासनकाल में करवाया गया? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य। सुदर्शन झील का निर्माण किसके शासनकाल में करवाया गया था? चंद्रगुप्त मौर्य। सुदर्शन झील का निर्माण किसके शासनकाल में करवाया था? चंद्रगुप्त मौर्य। अगला प्रश्न देखिए, सियाचिन ग्लेशियर भारत के किस राज्य में है? तो ये जम्मू कश्मीर में है। सियाचिन ग्लेशियर भारत के किस राज्य में है? तो जम्मू कश्मीर में। सिंधु घाटी सभ्यता के सभी स्थलों की सर्वसमान विशेषता क्या थी? सिंधु घाटी सभ्यता के सभी स्थलों की सर्व सामान्य विशेषता क्या थी? तो ये पकाए गए ईंटों और मिट्टी के बर्तनों का उपयोग, विस्तृत जल निकासी प्रणाली, दलदल और जंगली जानवरों का पाया जाना, ये पाया गया है। विशेषता बता रहा है, देख लीजिए फिर से, पकाई हुई पकाई गई ईंटों और मिट्टी के बर्तनों का उपयोग, ये एक विशेषता है। उसके बाद विस्तृत जल निकासी प्रणाली, ये भी एक विशेषता है सिंधु घाटी सभ्यता की। उसके बाद दलदल और जंगली जानवरों का पाया जाना, ये भी उसकी एक विशेषता है। उसके बाद है सिद्धार्थ को सम्यक संबोधि प्राप्त हुई, तो ये बोध गया में प्राप्त हुए था। कहाँ? सम्यक सिद्धार्थ को सम्यक संबोधि प्राप्त हुई बोध गया में। अगला प्रश्न है, सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य बना कब? तो छत्तीसवां संविधान संशोधन द्वारा। सिंधु सभ्यता में निम्नलिखित में से किस कृषि उत्पादन का प्रमाण नहीं मिलता है? तो ये गन्ना, ठीक है, गन्ना उत्पादन का नहीं मिलता है। सिंधु सभ्यता के निवासी किस धातु से परिचित नहीं थे? तो ये लोहा से परिचित नहीं थे। किसके परिचित नहीं थे? लोहा से। उसके बाद है सिंधुवासी किसकी उपासना करते थे? तो मातृदेवी और शिवलिंग की। किसकी उपासना करते थे? मातृदेवी और शिवलिंग की। सिंधु घाटी सभ्यता को आजकल किस नाम से पुकारा जाता है? तो ये हड़प्पा संस्कृति के नाम से पुकारा जाता है। क्लियर हुआ? सिंधु घाटी के व्यापारिक केंद्रों और मेसोपोटामिया के बीच प्रमुख व्यापारिक बंदरगाह कौन सा था? तो ये बहरीन था। कौन सा था? ये बहरीन था। अगला प्रश्न है, सार्वजनिक लोक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? तो ये सात होते हैं। सार्वजनिक लोक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? सात होते हैं। सामूगढ़ का युद्ध कब हुआ? तो ये सोलह सौ अंठावन में हुआ। सामूगढ़ का युद्ध कब हुआ? सोलह सौ अंठावन में हुआ। साधारण विधेयक से संबंधित गतिरोध को दूर करने के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? तो ये राष्ट्रपति बुलाता है। कौन बुलाता है? राष्ट्रपति। उसके बाद है साइमन कमीशन वापस जाओ का नारा किसने दिया? तो ये लाला लाजपत राय ने दिया। साइमन कमीशन वापस जाओ का नारा लाला लाजपत राय ने दिया। सैंडर्स की हत्या किसने की? तो ये भगत सिंह ने की। सैंडर्स की हत्या किसने की? तो भगत सिंह ने की। सहायक संधि का जन्मदाता कौन था? तो ये वेलेजली था। सहायक संधि का जन्मदाता कौन था? ये वेलेजली था। अगला प्रश्न है, सल्तनत कालीन सैन्य अभियानों के अंतर्गत प्रयुक्त खरगा ये कुर्तसा से क्या आशय था? तो ये चलता फिरता डेरा। सल्तनत कालीन सैन्य अभियानों के अंतर्गत प्रयुक्त खरगा ये कुर्तसा से क्या आशय था? चलता फिरता डेरा। सल्तनत काल की न्याय प्रणाली में कसस से क्या तर क्या तात्पर्य था? तो प्राण के बदले प्राण लेने का सिद्धांत। प्राण के बदले प्राण लेने का सिद्धांत। उसके बाद सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर सर्वाधिक लंबी अवधि तक कौन पदस्थ रहा? तो वाई पी चन चन चंद्रचूड़। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर सर्वाधिक लंबी अवधि तक कौन रहे? तो ये वाई पी चंद्रचूड़ थे। क्लियर हुआ? उसके बाद है सर्वोच्च न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय के जजों का वेतन किससे आहारित होता है? तो ये संचित निधि से मिलता है सर्वोच्च न्यायालय का वेतन। सर्वाधिक मंगोल आक्रमण किस सुल्तान के समय हुआ? तो ये अलाउद्दीन खिलजी के समय हुआ। सर्वाधिक मंगोल आक्रमण किस सुल्तान के समय हुआ? तो ये अलाउद्दीन खिलजी के समय। सर्वप्रथम माका की खेती कहाँ की गई? तो ये मध्य अमेरिका में की गई। कहाँ की गई? मध्य अमेरिका में। उसके बाद है सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्थाओं को किस राज्य में लागू किया गया? तो ये राजस्थान में लागू किया गया। सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्थाओं को किस राज्य में लागू किया गया? तो ये राजस्थान में। सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भाषा में किया गया? तो ग्रीक में किया गया इंडिया शब्द का प्रयोग। सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहाँ स्थानांतरित किया था? तो ये कनौज में किया था। सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कनौज में परिवर्तन किया था। उसके बाद समूहगढ़ की लड़ाई सोलह सौ अंठावन, समूहगढ़ की लड़ाई सोलह सौ अंठावन औरंगज़ेब द्वारा सिख औरंगज़ेब द्वारा दारा शिकोह को हरा दिया गया। ठीक है, समूहगढ़ की लड़ाई कब हुआ था? सोलह सौ अंठावन में, और औरंगज़ेब ने दारा शिकोह को हरा दिया। समवर्ती सूची किस राज्य से संबंधित नहीं है? तो ये जम्मू कश्मीर से संबंधित नहीं है। समवर्ती सूची जम्मू कश्मीर से संबंधित नहीं है। उसके बाद सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो आपको पता है ऋग्वेद है। सबसे प्राचीन वेद कौन है? ऋग्वेद है।
उसके बाद देखिए, सबसे कम आयु के प्रधानमंत्री कौन थे? तो ये राजीव गांधी। सन में सिंध पर विजय प्राप्त की थी तो ये सात सौ बारह ईस्वी में, ठीक है, सिंध पर विजय प्राप्त की गई थी सात सौ बारह ईस्वी में। उन्नीस सौ नौ के अधिनियम में निम्न में से क्या पहली बार प्रस्तावित किया गया था? तो ये पृथक मतदान, उन्नीस सौ नौ में पृथक मतदान प्रस्तावित किया गया था। उसके बाद है सती प्रथा का प्रथम उल्लेख कहाँ से मिलता है? तो एरन अभिलेख से मिलता है। सती प्रथा का प्रथम उल्लेख कहाँ से मिलता है? एरन अभिलेख से मिलता है। संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में लागू हुई? तो यह ब्रिटेन में लागू हुई। संसद में शामिल नहीं है कौन? तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त शामिल नहीं होते हैं संसद में, याद रखिएगा, मुख्य निर्वाचन आयुक्त। उसके बाद है संसद को संविधान संशोधन का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत है। संसद को संविधान संशोधन का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। संसद के दोनों सदनों का सत्रवासन कौन करता है? तो ये राष्ट्रपति करता है। संसद के दोनों सदनों का सत्रवासन कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। संसद की स्वीकृति के पश्चात राष्ट्रपति शासन कितने दिन प्रभावित रहता है? तो ये छः महीना प्रभावित रहता है। संसद के मतलब स्वीकृति प्रदान होने के बाद राष्ट्रपति शासन साठ छः महीनों तक प्रभावित रहता है। उसके बाद है संसद का निम्न सदन और उच्च सदन क्रमशः होता है। तो निम्न सदन लोकसभा और उच्च सदन क्या होता है? राज्यसभा। संसद का निम्न निम्न सदन लोकसभा और उच्च सदन राज्यसभा होता है, याद रखिएगा। संसद संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था? तो ये संयुक्त प्रांत से। संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था? तो ये संयुक्त प्रांत से। संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया? तो ये जवाहरलाल नेहरू ने। संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया? तो ये जवाहरलाल नेहरू ने। उसके बाद है कि संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये जवाहरलाल नेहरू थे। संविधान सभा की संघीय समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये जवाहरलाल नेहरू थे। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था? तो ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को और अस्थायी अध्यक्ष पूछेगा तो राजेंद्र प्रसाद बोलिएगा। उसके बाद है संविधान लागू होने के बाद सर्वप्रथम त्रिंशुक संसद का गठन कब हुआ? तो ये उन्नीस सौ नवासी। संविधान लागू होने के बाद सर्वप्रथम त्रिंशुक संसद का गठन उन्नीस सौ नवासी में हुआ। संविधान में मूल रूप से मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने न्यायाधीशों की व्यवस्था सर्वोच्च न्यायालय में की गई थी? तो ये सात, ठीक है, सात। संविधान में मूल रूप से मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने न्यायाधीशों की व्यवस्था सर्वोच्च न्यायालय में की गई थी? तो सात की गई थी। संविधान में एस सी एस टी को क्या परिभाषित किया गया है? लिख बोल रहा है संविधान में अनुसूचित जाति एवं जनजाति को क्या परिभाषित किया गया है? तो नहीं, इनको परिभाषित नहीं किया गया है।
उसके बाद है संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकता के संबंध में संसद ने एक व्यापारिक व्यापक नागरिकता अधिनियम बनाया था। कब? तो 1955 में बनाया था। संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकता के संबंध में संसद ने एक व्यापक नागरिकता अधिनियम कब बनाया? तो 1955 में। कब बनाया? 1955, याद रखिएगा। उसके बाद है संविधान के पुनर्गठन के फलस्वरूप उन्नीस सौ सैंतालीस तक संविधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी रह गई? तो ये दो सौ निन्यानवे में रह गई। संविधान के पुनर्गठन के फलस्वरूप उन्नीस सौ सैंतालीस तक संविधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी रह गई? तो उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है। उसके बाद है संविधान के किस भाग में संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? तो भाग बीस। संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है भाग बीस। उसके बाद है संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो अनुच्छेद 124 के तहत। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर क्या चलाया जा सकता है? महाभियोग चलाया जा सकता है। संविधान के किस अनुच्छेद में भाषा के विकास के लिए निर्देश दिया गया? तो अनुच्छेद 343। संविधान के किस अनुच्छेद में भाषा के विकास के लिए निर्देश दिया गया है? तो अनुच्छेद 343। उसके बाद संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद 315 में प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 315 में केंद्र और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है। उसके बाद है दोस्तों कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संविधान की प्रक्रिया उल्लेख है? तो अनुच्छेद 356 में, ठीक है, 356 में। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोक लोकसभा के उत्तरदायी होते हैं? तो अनुच्छेद 75 के थ्रू, अनुच्छेद 75 के थ्रू मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के उत्तरदायी होते हैं। और संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया? तो भारत राज्यों का एक संघ है। उसके बाद है संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत किस प्रकार का राष्ट्र है? तो ये धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, यानी भारत का कोई धर्म नहीं होगा, यानी सभी को समान रूप से प्रिविलेज दिया जाएगा। संविधान की कौन सी अनुसूची में क्षेत्रीय भाषा का उल्लेख है? संविधान की कौन सी अनुसूची में क्षेत्रीय भाषा का उल्लेख है? तो ये आठवीं अनुसूची में। संविधान का विचार रखा गया, यानी भारत में मनवेंद्र नाथ के द्वारा रखा गया था। संविधान का विचार मनवेंद्र नाथ का सबसे पहले उन्हीं ने रखा था। उसके बाद है संविधान का कौन सा अंश भारत के नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करने का संकेत करता है? तो ये डीपीएसपी यानी नीति निर्देशक तत्व। संपूर्ण भारत के कितने क्षेत्रफल पर मैदानी विस्तार है? तो जीरो पॉइंट फोर फोर। उसके बाद है सन्यासी विद्रोह का उल्लेख किस उपन्यास में किया गया है? तो आनंद मठ में किया गया है, ठीक है। किसने लिखा है आप ये कमेंट कर दीजिएगा। उसके बाद बताइए संघीय प्रणाली का प्रयास भारत सरकार अधिनियम द्वारा किया गया था, तो ये कब? उन्नीस सौ उन्नीस में किया गया। संघीय प्रणाली का प्रयास भारत सरकार अधिनियम द्वारा किया गया उन्नीस सौ उन्नीस। संघ लोक सेवा आयोग द्वारा संघ लोक सेवा आयोग का प्रमुख कार्य क्या है? तो ये भर्ती है, भर्ती करता है दोस्तों रिक्वायरमेंट को। संगम वंश का प्रमुख शासक कौन था? तो ये देवराय प्रथम था। संगम वंश का प्रमुख शासक देवराय प्रथम था, याद रखिएगा। उसके बाद श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला प्रसिद्ध राजा कौन था? तो ये राजेंद्र प्रसाद। श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला प्रसिद्ध राजा कौन था? राजेंद्र प्रसाद। श्री नारायण धर्म परिपालन योग आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया? तो ये केरल के एजावा द्वारा। श्री नारायण धर्म परिपालन योग आंदोलन केरल के एजावा द्वारा जलाया गया, चलाया गया था, ठीक है। शेरशाह के बाद और अकबर से पहले दिल्ली पर राज करने वाला हिंदू राजा का नाम क्या था? तो ये हेमू था। शेरशाह के बाद और अकबर से पहले पूछ रहा है, तो इन्होंने ही क्या किया था? वहाँ के हिंदू राजा का हेमू ही नाम था, ठीक है। उसके बाद देखिए, शुष्क भूमि के लिए सबसे अच्छी फसल कौन सी होती है? तो ये मूंगफली होती है। शुष्क शुष्क भूमि के लिए सबसे अच्छी फसल मूंगफली होती है। उसके बाद शिवालिक की पहाड़ियाँ इनमें से किस श्रृंखला के बाहरी हिस्से में है? तो हिमालय की श्रृंखला, ठीक है। शिवालिक की पहाड़ियाँ इनमें से किस श्रृंखला के बाहरी हिस्से में है? तो हिमालय की श्रृंखला, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करते हैं ये आपको 110 प्रश्न अच्छे लगे होंगे। BPSC को ध्यान में रखते हुए वन लीनियर प्रश्न था। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे लगे होंगे। तो अच्छे लगे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह का वीडियो आप तक आसानी तक पहुंच जाए। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं चैनल को, लाइक भी नहीं करते हैं, तो लाइक कर दीजिएगा। आप थोड़ा सा लाइक कर देंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे तो हमको भी हिम्मत मिलेगा दोस्तों वीडियो बनाने के लिए। तो ठीक है दोस्तों, अपना ख्याल रखिए, पढ़ाई कीजिए। तीस सितंबर को एग्ज़ाम होगा, उसी को ध्यान में रखते हुए हम लोग अच्छे अच्छे सेशन लाएंगे। ठीक है दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय।